हे फ्रेंड्स, तो काफ़ी क्विक REVIEW में बात करते हैं Madgaon Express film के रिलीज हुए trailer के बारे में, जिसकी अनाउंसमेंट को लेकर के यही बात पता चलती है कि एक्सेल प्रोडक्शन अपने प्रोडक्ट को लेकर के कितना ज़्यादा कॉन्फिडेंट है। क्योंकि देखा जाए तो हाँ, इसकी अनाउंसमेंट मेरी नज़र में तो काफ़ी ज़्यादा यूनिक थी, जो कि अगेन अपने स्ट्रॉन्ग कंटेंट होने का सबूत देती है। और फिर क्या था, उन सारी अनाउंसमेंट के बाद जब इस फिल्म का ऑफिशियल trailer जो कि दो मिनट अड़तीस सेकंड का है, उससे वो कहते हैं ना कि अपनी वर्ल्ड बिल्डिंग यानी कि अपने यूनिवर्स की प्रेजेंटेशन इतनी अच्छे से तो रखने में कामयाब हो जाता है कि इससे जो ऑडियंस इस कंटेंट को देखना चाहती है थिएटर तक डेफिनेटली ऐसे यूनिक कंटेंट को देखने के लिए जाएगी। जिसके अगर रीजन की बात की जाए तो ऑब्वियसली साल की शुरुआत में अगर फील गुड करवाती हुई फिल्म, वो भी दोस्तों की फ्रेंडशिप बताते हुए दिखाई जाए तो हाँ, लोग ऐसी फिल्मों के काफी ज्यादा दीवाने हो जाते हैं, खास करके यूथ। और ऊपर से फिल्म का फ्लेवर तो एक्सेल स्टूडियो के दिल चाहता से सीधे Madgaon Express की काफी अच्छी स्टोरी दिखाता है, जिस सपने को हम मुंबईकर्स अक्सर करके देखते हैं। जो कि हाँ, इस फिल्म में भी दिखाया गया है कि तीन दोस्त गोवा जाने की प्लानिंग कर रहे हैं, लेकिन घर वाले उन्हें परमिशन नहीं दे रहे। जो दुख जैसे कि मैंने कहा हम जैसे ऑडियंस को काफी ज्यादा अच्छी तरीके से समझ भी आता है। और उसके बाद उनकी लाइफ में या फिर कहो उनकी इस जर्नी में किस तरीके की मुसीबतें निकल कर आएगी, उसका भी फन हमें इस फिल्म के trailer के माध्यम से बहुत ही अच्छी तरीके से बताया गया है। जिसमें अब ऑब्वियसली देखना इंटरेस्टिंग तो यही रहेगा कि ये तीन टैलेंटेड एक्टर अब अपनी परफॉर्मेंस में क्या लग देते हैं। जो चीज अगेन हमें trailer बता ही देता है कि तीन अलग अलग काफी आइकॉनिक कैरेक्टर का रोल प्ले करने वाले एक्टर्स अब इस जर्नी को बहुत ही ज्यादा इंजॉय करेंगे, जिसमें प्रतीक गांधी, अविनाश और Divyenndu तो अभी से ही ऑडियंस की नजर में इस फिल्म से अपनी एक अच्छी इमेज बना चुके हैं। और फिर बात की जाए फिल्म के कर्ता धर्ता यानी कि फिल्म के राइटर डायरेक्टर की, तो कुणाल खेमू लूट केस जैसी काफी अमेजिंग फिल्म यही बात बताती है कि वो टैलेंट के साथ साथ कंटेंट की कितनी ज्यादा रिस्पेक्ट करते हैं। इसलिए ये फिल्म उसी पूरे फन एलिमेंट के साथ बाईस मार्च को थिएटर में रिलीज होगी, जिसका फर्स्ट डे फर्स्ट शो देखने के लिए मैं तो रेडी हूँ। बाकी आप अपनी राय मुझे कमेंट में लिखकर बताना। और फिर इन तीनों के अलावा बाकी दूसरे और भी एक्टर्स की बात की जाए तो <clears throat> Nora Fatehi, छाया कदम और उपेंद्र लेपनाई ने एनिमल में क्या आग लगाई थी, तो अब उसी तरीके का फ्लेवर हम इस फिल्म में भी उनके कैरेक्टर के माध्यम से देखने वाले हैं, जिन्हें इस फिल्म में trailer के हिसाब से ही मंदाकिनी नाम से बुलाया जा रहा है। भाई साहब, जो ह्यूमर अगेन यही बताता है कि फिल्म की कॉमेडी अगेन काफी ज्यादा फन टू वॉच है। इसके अलावा एक्सेल स्टूडियो का तो रिकॉर्ड ही रहा है कि वो फ्रेंडशिप पर बनी हुई ऐसी फिल्में इंडियन ऑडियंस को ध्यान में रखकर कैसे बनाता है, जिसमें अब वही बचपन के सपने लगे अपने फीलिंग तो देता ही है। बाकी यहाँ प्योर एंटरटेनमेंट है, क्रेजी एक्शन ह्यूमर से भरा हुआ, जिस पर अब मैं यही फुल स्टॉप लगाकर फिर क्या वीडियो को दी एंड करूंगा। बाकी आपकी राय जैसे कि मैंने कहा कमेंट सेक्शन में। मैं हूं Aziz, movies talk show channel like share और Subscribe भूलना मत। मिलूंगा जल्दी दूसरी किसी वीडियो में। Till then bye.